हेलो फ्रेंड्स, होपफुली आप सभी लोग अच्छे होंगे। सो लास्ट वीडियो में हमने डिफाइन किया डायरेक्ट प्रोडक्ट ऑफ ग्रुप्स, ठीक है। और मैंने बोला था कि नेक्स्ट वीडियो में हम सीखेंगे किसी भी एलिमेंट डायरेक्ट प्रोडक्ट में उसका ऑर्डर क्या होता है, ठीक। तो ये थ्योरम फॉर्म में एक रिजल्ट है, आप कोई भी बुक देखेंगे अच्छी तो वहाँ पे इसका प्रूफ भी मिलेगा, बट मैं केवल स्टेटमेंट लिख के आपको एग्जाम्पल्स के थ्रू एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूँ विदाउट गिविंग प्रूफ। तो चलिए ध्यान देते हैं। अगर जी वन, जी टू और इस तरह से मान के चलिए जी एन, ये क्या है, एन ग्रुप्स हैं, और ये मैं मान के चल रहा हूं कि ये फाइनाइट ऑर्डर के ग्रुप्स हैं, ठीक है। तो इनका डायरेक्ट प्रोडक्ट, ठीक है, कैसे रिप्रेजेंट करते थे इस तरीके से। तो ये सबसे पहले क्या होता था, कार्टेशियन प्रोडक्ट, और ये कार्टेशियन प्रोडक्ट ग्रुप फॉर्म करता था। बाइनरी ऑपरेशन देखिए यहाँ पे मैंने लिखा है, इस बाइनरी ऑपरेशन के रिस्पेक्ट में ये एक ग्रुप फॉर्म करता था और इसी ग्रुप को हम क्या बोलते थे, direct product of this groups G one G two, ठीक है। सो अब यहाँ पे G one G two G N का डायरेक्ट प्रोडक्ट बोलते थे। अब यहाँ का कोई एलिमेंट लूंगा मैं, तो मान लीजिए एलिमेंट मैं कैसे लिखता था, एक्स वन एक्स टू ना, तो चलिए एक्स वन एक्स टू ही लिख देता हूँ। इसका कोई एक एलिमेंट लिया इस डायरेक्ट प्रोडक्ट का, X one X two X N, ये एलिमेंट है, ठीक। तो इस एलिमेंट का ऑर्डर यहाँ पे क्या होगा, तो मैं ये एज्यूम करके चल रहा हूँ ना कि ये जितने भी एलिमेंट्स हैं इंडिविजुअली, एक्स वन किसका एलिमेंट होगा इस ग्रुप जी वन का, एक्स टू किसका होगा जी टू का, इस तरह से डॉट डॉट, एक्स एन किसका होगा जी एन का। तो मैं एज्यूम करके चल रहा हूँ कि इंडिविजुअली जो एक्स आईज हैं उनका ऑर्डर जो है इन इंडिविजुअल ग्रुप्स में क्या है, फाइनाइट है। तो इस एलिमेंट का जो ऑर्डर होगा ना इस कार्टेशियन प्रोडक्ट में, बड़ा आसान सा रिजल्ट है। हर एक इंडिविजुअल एलिमेंट्स का ऑर्डर इस ग्रुप में, जैसे एक्स वन का जी वन में ऑर्डर निकाल लीजिए, एक्स टू का जी टू में निकाल लीजिए, एक्स थ्री का जी थ्री, जी थ्री में निकाल लीजिए, एक्स एन का जी एन में निकाल लीजिए, और इन ऑर्डर्स का आप क्या कर लीजिए, एलसीएम ले लीजिए। यही क्या होता है, इस एक्चुअल जो एलिमेंट है मेरा इस डायरेक्ट प्रोडक्ट में उसका ऑर्डर। तो क्या समझ में आया, डायरेक्ट प्रोडक्ट में किसी भी एलिमेंट का अगर ऑर्डर निकालना है, प्रोवाइडेड हर एक इंडिविजुअल एलिमेंट्स का ऑर्डर इंडिविजुअल ग्रुप्स में फाइनाइट है, तो इस डायरेक्ट प्रोडक्ट के एलिमेंट का ऑर्डर जो होता है ना, इंडिविजुअल ऑर्डर्स का एलसीएम होता है। ठीक है, चलिए मैंने ये एक्सप्लेन किया, इसको एक थ्योरम फॉर्म में मैं लिख देता हूँ, फिर एग्जाम्पल लेके क्लियर करूँगा, आपको घबराना नहीं है। तो मैं क्या एज्यूम करता हूँ, लेट, लेट मैं एलिमेंट ले लिया एक्स वन, एक्स टू और इस तरह से एक्स एन, ठीक है ना। This belongs to G one cross G two cross इस तरह से dot dot cross G N, मतलब इस डायरेक्ट प्रोडक्ट का एक एलिमेंट लिया, ठीक है ना। अब यहाँ पे मैं एज्यूम करके चल रहा हूँ, इफ एक्स आई, मतलब हर एक x one, x two, x N सबकी मैं बात बोल रहा हूँ, if X I is of finite order, finite order in G I, ठीक है ना, आई इक्वल टू मैंने ले लिया वन टू से लेके एन तक, मतलब हर एक इंडिविजुअल एलिमेंट अपने करस्पॉन्डिंग ग्रुप में फाइनाइट ऑर्डर का है, then, then order of x one, x two इस तरह से एक्स एन, मतलब इस एलिमेंट का ऑर्डर इस डायरेक्ट प्रोडक्ट में क्या होता है, एलसीएम ऑफ, एलसीएम ऑफ किसका, order of x one comma order of x two comma dot dot order of x N. ठीक, ये रिजल्ट है, इस रिजल्ट को याद कर लीजिए। ठीक है, तो यहाँ पे सिंपल सा रिजल्ट है, हर एक इंडिविजुअल एलिमेंट अपने करस्पॉन्डिंग ग्रुप में फाइनाइट ऑर्डर का है, तो डायरेक्ट प्रोडक्ट के इस एलिमेंट का ऑर्डर इंडिविजुअल एलिमेंट्स के ऑर्डर का एलसीएम होता है। समझ में आया कि नहीं? अब आप बोलेंगे कि सर एक एग्जाम्पल हो जाए, बिल्कुल मैं एग्जाम्पल लूँगा और थोड़ा सा आसान सा एग्जाम्पल मैं लेके आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूँ। तो चलिए पहला एग्जाम्पल, अब पहला एग्जाम्पल मैं आसान थोड़ा लेना चाहता हूँ, तो मैं लिख देता हूँ। चलिए find, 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 find order of, order of एक एलिमेंट मैंने ले लिया, चलिए टू कॉमा थ्री, ठीक है ना, belongs to, या ऐसे मैं लिख दूँ ना proper language, order of this element in the group, in the group, थोड़ा सा आसान लिया, जेड फोर, ठीक है ना, डायरेक्ट सम जेड सिक्स। अब मैं ये नोटेशन यूज़ कर रहा हूँ, आप ये भी यूज़ कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन मैंने नोट करके बताया था कि अगर दोनों अबेलियन ग्रुप्स हों और उनका बाइनरी ऑपरेशन एडिशन है तो इस डायरेक्ट प्रोडक्ट को हम ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं। तो अगर ऐसे दे दे या ये दे, दोनों का मतलब सेम है, ठीक है। चलिए, तो इस ग्रुप में मतलब ये जो डायरेक्ट प्रोडक्ट है जेड फोर और जेड सिक्स का, इसमें इस एलिमेंट का ऑर्डर निकालिए। सबसे आसान एग्जांपल मैं दिया। अब मैं आता हूं सोल्यूशन पे, सोल्यूशन पे चलिए। सो, मैंने क्या अभी थ्योरम किया, यहाँ पे टू जो है ये ऑर्डर पेयर का किसका एलिमेंट है, जेड फोर का, ठीक। थ्री किसका एलिमेंट है, जेड सिक्स का। तो अभी जो थ्योरम किया आपने कि अगर ये दोनों एलिमेंट्स फाइनाइट ऑर्डर्स के हैं तो इनका डायरेक्ट प्रोडक्ट, मतलब इन ग्रुप के जो डायरेक्ट प्रोडक्ट है उनका ये जो एलिमेंट है इसका ऑर्डर क्या होगा, इसका ऑर्डर निकालूंगा, इसका ऑर्डर निकालूंगा, इसका ऑर्डर जेड फोर में, थ्री का ऑर्डर जेड सिक्स में और उनका एलसीएम, यही ना। तो चलिए अब मैं आता हूं now order of two in Z four, ठीक है, इज क्या होगा, यहां पे मैं कैलकुलेशन करता हूं। जेड फोर क्या होता है, जेड फोर आपका जीरो वन टू और थ्री, ठीक। तो यहाँ पे टू का ऑर्डर क्या होगा, तो डिफिनीशन ऑर्डर का आपको याद करिए क्या मैंने बताया था कि अगर एक ए एलिमेंट है, ग्रुप जी है, तो इसका ऑर्डर जो होगा इस एलिमेंट का least positive integer n such that a to the power n is equal to identity. और मैंने यहाँ पे भी बोला था कि अगर ग्रुप एडिटिव है तो ये ए के पावर एन मतलब एन इंटू ए ना इक्वल टू आइडेंटिटी। अब एन इंटू ए मतलब एडिटिव ग्रुप में ए को मैं एन टाइम्स ऐड करूंगा, यही ना फ्रेंड्स। तो बस अब ध्यान दीजिए जेड फोर में टू को कितने टाइम्स आप ऐड करेंगे कि आइडेंटिटी आ जाए, और आइडेंटिटी मेरी क्या होती है इस ग्रुप में, जीरो। समझ में आया? तो चलिए निकालिए जरा। तो यहां पे आप देखेंगे कि जेड फोर में टू का ऑर्डर क्या होगा। तो देखिए मैं बहुत आसान है ये, टू को पहले टू टाइम्स ऐड करूंगा, पहले तो एक ही बार लेंगे तब तो जीरो आएगा नहीं, लेकिन टू को मैं टू को मतलब टू को टू के साथ, मतलब या यूँ बोलें टू को मैं टू टाइम्स ऐड कर रहा हूँ, ठीक है। तो देखिए ज़रा ये क्या आता है, two plus two four, modulo four calculation है, फोर को फोर से डिवाइड करेंगे ज़ीरो आ गया जो कि आइडेंटिटी है। इसका मतलब क्या हुआ, जो डिफिनीशन में लिखा था कि एडिटिव ग्रुप में N A is equal to identity और मल्टीप्लिकेटिव ग्रुप में ए के power N is equal to identity, यही ना। तो देखिए टू टाइम्स मैंने इस एलिमेंट को मल्टीप्लाई किया, ये मेरा एलिमेंट है और ये एन की जगह काम कर रहा है, तो आइडेंटिटी आ गया। इसका मतलब क्या हुआ कि एलिमेंट टू का ऑर्डर जेड फोर में क्या है, टू है, तो यहाँ पे मैंने लिख दिया टू। प्लीज चेक करिएगा, ठीक है। अब जरा चलिए इस थ्री का ऑर्डर किसमें, जेड सिक्स में। सो नाउ एंड यहाँ पे लिख देता हूँ and order of three in Z six, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, तो सेम रूल से थ्री का निकालना है जेड सिक्स में, तो मैं अगेन देख रहा हूँ कि थ्री को थ्री के साथ ऐड करेंगे ना दो बार, तो क्या आएगा सिक्स, और सिक्स को यहाँ मॉडुलो सिक्स कैलकुलेशन है, ध्यान दीजिए सिक्स को सिक्स से डिवाइड करेंगे, रिमाइंडर आ गया zero, which is identity of Z six. तो जेड सिक्स की भी आइडेंटिटी जो है जीरो है, तो थ्री को टू टाइम्स ऐड किया, दैट मीन्स इसका भी ऑर्डर क्या हो जा रहा है टू। तो अब देखिए एक एलिमेंट लिया था, इंडिविजुअल इस ऑर्डर पेयर के जो एलिमेंट्स हैं करस्पॉन्डिंग ग्रुप्स में मैंने ऑर्डर्स निकाला। So order of this element two comma three क्या हो जाएगा, एलसीएम ऑफ इंडिविजुअल एलिमेंट्स का ऑर्डर, मतलब ऑर्डर ऑफ टू और ऑर्डर ऑफ थ्री, ये क्या हो जाएगा एलसीएम ऑफ दोनों का ऑर्डर्स मैंने निकाला टू टू, तो क्या हो जाएगा LCM two. So that means इस एलिमेंट का ऑर्डर जेड सिक्स, आप क्रॉस भी बोल सकते हैं और ये सम भी बोल सकते हैं क्योंकि अबेलियन ग्रुप है, तो कार्टेशियन, अ, डायरेक्ट प्रोडक्ट में इसकी जगह ये लिखते हैं, मैंने आपको बताया था पिछली वीडियो में। सो ऑर्डर क्या हो जाएगा इसमें, हो गया टू। मैं समझा पाया कि नहीं, प्लीज बोलिएगा, ठीक। अब फर्दर एक और एग्जांपल इसी में ले लीजिए, अ, एक और एग्जांपल फर्दर एग्जांपल टू कर लीजिए। चलिए इसी ग्रुप में मैं ले लेता हूँ example two, find order of, मैंने जेड फोर लिया है ना, चलिए Z four cross Z six, तो मैंने थ्री ले लिया और यहाँ पे मैंने ले लिया फॉर एग्जांपल फाइव, ठीक है। प्लीज चेक करिएगा in Z four direct sum Z six, इसमें ऑर्डर निकालना है। तो अगेन सेम सोल्यूशन पे आते हैं, क्या करेंगे, पहले ऑर्डर of three in Z four this is is क्या हो जाएगा, जेड फोर में थ्री का ऑर्डर, सेम वही रूल, थ्री को पहले थ्री के साथ ऐड करिए, ठीक है, कितना आएगा, सिक्स आया। और मॉडुलो फोर कैलकुलेशन, फोर से डिवाइड करेंगे रिमाइंडर टू आता है, जीरो नहीं आया, मतलब आइडेंटिटी नहीं आया। अब थ्री टाइम्स ऐड करूंगा, थ्री टाइम्स ऐड किया आपने, नाइन आया। फिर फोर से डिवाइड करूंगा, वन आएगा रिमाइंडर, जो कि आइडेंटिटी नहीं आया। अब थ्री को मैं फोर टाइम्स ऐड करूंगा, देखिए आ गया ट्वेल्व, और ट्वेल्व को फोर से डिवाइड करूंगा, remainder zero, that means identity आ गया। सो इसका ऑर्डर क्या हो गया, कितने टाइम्स ऐड किया आपने, फोर, तो ये हो गया इसका ऑर्डर फोर। तो थ्री का ऑर्डर जो है इस जेड फोर में कितना आया, फोर। उसी तरीके से order of five in Z six is क्या होगा, फाइव का ऑर्डर जेड सिक्स में, तो फाइव प्लस फाइव किया, कितना आया, टेन। कैलकुलेशन यहाँ पे मॉडुलो सिक्स है, सिक्स से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर मेरा फोर आएगा, जो कि आइडेंटिटी नहीं आया। अब क्या करेंगे, फिर same rule, five plus five plus five कितना आया, फिफ्टीन। फिफ्टीन को अगेन आप सिक्स से डिवाइड करेंगे, रिमाइंडर थ्री आएगा, जो कि जीरो नहीं आया, मतलब ऑर्डर थ्री भी नहीं होगा इसका। फोर टाइम्स ऐड किया मैंने, प्लीज चेक करिएगा, फोर टाइम्स ऐड किया तो मेरा आ गया ट्वेंटी। ट्वेंटी को सिक्स से डिवाइड करूंगा, सिक्स थ्री या एटीन, टू आया रिमाइंडर, जो कि जीरो नहीं आया, मतलब ऑर्डर फोर भी नहीं हुआ। अब आते हैं five plus five plus five plus five plus five, ठीक है, तो कितने टाइम्स, फाइव टाइम्स किया, ट्वेंटी फाइव, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर ना, इस कैलकुलेशन को चेक करिएगा, आइडेंटिटी नहीं आया, मतलब फाइव भी ऑर्डर नहीं हुआ। अब देखिए आ जाएगा ऑर्डर, सिक्स टाइम्स ऐड करिए, four five six, six time add करेंगे थर्टी आया, सिक्स से डिवाइड करेंगे कंप्लीटली डिविजिबल होता है, सिक्स फाइव जा थर्टी, रिमाइंडर जीरो, तो इसका ऑर्डर क्या आ गया, सिक्स, ठीक, सिक्स आ गया। So order of three comma five, ठीक है ना, इन दिस ग्रुप इज क्या हो जाएगा, एलसीएम ऑफ फोर और सिक्स, फोर और सिक्स का एलसीएम, ठीक है ना। तो फोर और सिक्स का एलसीएम क्या होता है ये भी निकालना जानते हैं, हालांकि मैं डायरेक्ट बता सकता हूँ बट ठीक है एक बार प्रैक्टिस करवा देता हूँ कैसे एलसीएम निकालते थे। टू टू जा फोर, टू थ्री जा दिस, टू, ठीक है, थ्री, फिर थ्री से डिवाइड कर, मतलब थ्री टू जा सिक्स, टू जा ट्वेल्व, हाँ, तो कितना आ जाएगा this, this is equal to twelve. तो इसका ऑर्डर क्या आ गया ट्वेल्व। इंडिविजुअल ऑर्डर्स निकाले और उसका एलसीएम, एलसीएम निकाल के फिर से चेक करिएगा, यही होना चाहिए, अदरवाइज फिर जो भी करेक्ट होगा उसको आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे। एलसीएम के मैं बात बोल रहा हूँ। क्लियर हो गया? चलिए एक और एग्जाम्पल, एक थोड़ा सा छोटा सा एग्जाम्पल और ग्रुप बदलता हूँ। Find order of, order of मैंने ले लिया वन, ठीक है ना, comma one two three, cycle मैं ले रहा हूँ, ठीक है, साइकिल मैं ले रहा हूँ दिस, ठीक है, in Z two cross S three. समझा पाया? तो ये एग्जाम्पल तो ऊपर भी मैंने बताया था आपको, जेड टू एस थ्री का एग्जाम्पल देखिए, शायद, शायद मैंने बताया था पहला एग्जाम्पल, या जेड फोर ले लिया था, हाँ, जेड फोर लिया था, कोई बात नहीं, मैं जेड टू ले लिया थोड़ा सा आसान आपको करने के लिए। चलिए, तो सीधी सी बात है, मैं क्या करूंगा, ये वन जो है किसका एलिमेंट है, इस जेड टू का, और ये जो साइकिल है वो किसका एलिमेंट है, एस थ्री का। तो मैं क्या करूंगा, इंडिविजुअल ऑर्डर्स निकालूंगा ना। सो सोल्यूशन पे आते हैं, order of one in Z two, ठीक है ना। तो ये क्या हो जाएगा, वन का ऑर्डर जेड टू में टू होता है, क्यों, क्योंकि वन प्लस वन टू आ गया, कैलकुलेशन मॉडुलो टू है, आइडेंटिटी जीरो, तो ये आ जाएगा चलिए टू, ठीक। एंड ऑर्डर ऑफ ये cycle one two three in S three, S three में इसका ऑर्डर क्या होता है, तो इस साइकिल का ऑर्डर आप देखेंगे थ्री होता है। कैसे, मैं कैलकुलेट करके बता रहा हूँ। जैसे देखिए यहाँ पे एडिटिव थे, अब यहाँ पे बाइनरी ऑपरेशन कंपोजिशन होता है ना, तो वन टू थ्री को वन टू थ्री के साथ ऑपरेट करिए, देखिए क्या आइडेंटिटी आता है क्या, तो वन का इमेज निकालूंगा, उल्टा चलते हैं, मैंने बताया था, वन का इमेज टू और टू का इमेज यहाँ पे थ्री, थ्री का इमेज निकालिए, थ्री का इमेज यहाँ पे वन, यहाँ पे वन का इमेज टू, अब टू का इमेज निकालिए, टू का इमेज थ्री, थ्री का इमेज वन, साइकिल क्लोज। और ये तो आइडेंटिटी परमुटेशन नहीं आया, मतलब इसका ऑर्डर टू नहीं होगा। अब थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई करेंगे ना, तो one two three, one two three और वन टू थ्री, ठीक, ऐसे उल्टा चलते हैं, याद रखिए। तो इन दोनों को जब दो बार किया तो मेरा वन थ्री टू आया, तो इसको लिख लीजिए this will be equal to one two three और वन थ्री टू। अब जरा निकालिए इमेज वन का, वन का इमेज यहाँ पे थ्री और थ्री का इमेज यहाँ पे वन। अब टू का निकालिए, टू का इमेज वन, वन का इमेज टू, थ्री का इमेज निकालिए, थ्री का इमेज टू और टू का इमेज थ्री। यही तो मेरा आइडेंटिटी परमुटेशन है ना। दैट मीन्स कि इस एलिमेंट वन टू थ्री जो साइकिल है एस थ्री का, इसका ऑर्डर कितना हुआ, थ्री, वही मैंने लिखा था आपको। सो अब फाइनली आता हूँ, Order of this element one one two three this, ठीक है, this in this direct product will be LCM of two comma three, और टू कॉमा थ्री का एलसीएम क्या होता है? सिक्स। मतलब इस एलिमेंट का ऑर्डर इस ग्रुप में, इस डायरेक्ट प्रोडक्ट में सिक्स हुआ। प्लीज बोलिएगा मैं आपको इस थ्योरम को क्लियरली पहुंचा पाया या नहीं, ठीक है, प्लीज बोलिएगा। तो डायरेक्ट प्रोडक्ट में इतना ही, डायरेक्ट प्रोडक्ट का डेफिनेशन हमने सीखा इस वीडियो में, किसी एलिमेंट का ऑर्डर। अब इतनी चीज़ें मेरे ख्याल से क्लियर हो चुकी होंगी। आगे का बहुत भी पोर्शन है, आइसोमॉर्फिज्म वगैरह की कॉन्सेप्ट यूज होता है, जब मास्टर डिग्री में आप जाएंगे तो बहुत डिटेल में डायरेक्ट प्रोडक्ट पे जाएंगे, ठीक है। तो ये चीज़ें मेरे ख्याल से जो ऑर्डर कैसे निकालते हैं इस वीडियो में जो हमने सीखा वो क्लियरली आपके पास पहुंच पाया होगा। सो नेक्स्ट वीडियो में अगर आप बोलेंगे तो मैं एक ऐसा एग्जाम्पल ले लूँगा, कंबाइन, जैसे कोई डायरेक्ट प्रोडक्ट ले लिया, हम लोग यहाँ पे कर रहे थे ना, इनवर्स निकाल दो किसी एलिमेंट का, फिर जो है ऑर्डर भी मैं पूछ दूंगा, इस तरह से एक दो एग्जाम्पल लेके और करवा दूंगा आपको अगर आप बोलेंगे तो। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जहाँ पे मैं कोशिश करता हूँ एक दो एग्जाम्पल और छोटी सी वीडियो लेके मैं डिटेल में थोड़ा सा आपको बता दूंगा। होपफुली मेरा एफर्ट इस वीडियो का आपके पास पहुंच पाया होगा। अगर पहुंच पाया है, वीडियो को लाइक करिएगा, फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए, चैनल पे अगर नए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन क्लिक करिए। याद रखिए मेरा जो मोटिव है मास में लोगों के पास क्वालिटी वीडियोस पहुंचाना। तो फ्रेंड्स इसमें मेरा सहयोग करें, मुझे मोटिवेट करते रहें, मेरा मोटिवेशन आपके एप्रिसिएशन से मिलता है। चलिए सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें। Thank you, thank you so much for watching my video.